हेलो दोस्तों, welcome to our channel. कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लेकर आ गई हूँ अष्टमी के प्रसाद में बनने वाले हलवा और मसाला चने की रेसिपी। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने कुछ टिप्स आपके साथ शेयर किए हैं और जब आप इन टिप्स को फॉलो करके इस रेसिपी को बनाएंगे तो आपकी ये प्रसाद की रेसिपी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बनेगी। तो बिना देर किए जल्दी से इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया एक कप काले चने और इन काले चनों को मैंने पूरी रात पानी में भिगोकर अच्छे से रख दिया था। और सुबह आप देखेंगे जो चने होंगे वो अच्छे से पानी में फूल जाएंगे और अपने साइज़ से डबल हो जाएंगे। अब यहाँ पर मैंने गैस पर कुकर चढ़ा दिया है और इन चनों का सारा पानी निकाल कर इनको दो से तीन बार अच्छे साफ़ पानी से धोने के बाद इन चनों को हम कुकर में डाल देंगे। सारे चने कुकर में डालने के बाद यहाँ पर मैं तकरीबन एक कप पानी डालूँगी। आपको यहाँ पर एक बात का खास ध्यान रखना है दोस्तों कि चनों में हम पानी जो है वो ज़्यादा नहीं डालेंगे। पानी सिर्फ हम इतना ही डालेंगे जो चने हैं वो पानी में अच्छे से डूब जाए। जैसे आप देख सकते हैं तकरीबन एक कप पानी डाला है मैंने इन चनों में। और एक कप पानी डालने के बाद यहाँ पर मैं प्रेशर कुकर को बंद कर दूँगी और हाई फ्लेम पर हम पाँच सीटी जो है लगवाएंगे। और कुकर को हम तभी खोलेंगे जब कुकर अपने आप से ठंडा हो जाएगा, उससे पहले हम कुकर को बिल्कुल भी नहीं खोलेंगे। साइड पर मैं यहाँ तैयार कर रही हूँ चनों के लिए मसाला। एक बाउल में मैंने लिया है एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक। इसके साथ यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक छोटा चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर और हम डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। इसके साथ ही इस मसाले में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। दोस्तों, इस चने की रेसिपी में हम अदरक, लहसुन, प्याज का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पर हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया का पाउडर। अभी सूखे मसालों को अच्छे से हम मिला देंगे और इनको मिलाने के बाद यहाँ पर हम डालेंगे तकरीबन दो से तीन चम्मच पानी और अच्छे से इस पानी में इन मसालों को अच्छे से मिला देंगे। जैसे ही मसाले अच्छे से मिल जाएंगे, तीन से चार बड़े चम्मच पानी का हम इसमें और डालेंगे और अच्छे से इस मसालों में मिलाकर एक थोड़ा पतला सा बैटर जो है मसाले का तैयार कर लेंगे। अब मसाले बिल्कुल तैयार हो चुके हैं, बैटर बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पर मैंने चने प्रेशर कुकर से निकाल लिए हैं और जो पानी है वो हम फेंकेंगे नहीं, उसको भी हम इस्तेमाल करेंगे इन चनों को बनाने के लिए, क्योंकि ये पानी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही पौष्टिक होता है, इसलिए हम इसको बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं, यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस पर चढ़ा दी है कढ़ाई और इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच देसी घी, क्योंकि हम प्रसाद के लिए बना रहे हैं तो मैं यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम डाल रहे हैं एक चम्मच जीरा।
एक छोटी सी स्टिक दालचीनी की और एक तेज पत्ता। अब इन तीनों चीज़ों को हम अच्छे से देसी घी में रोस्ट करेंगे। जैसे ही देसी घी में अच्छे से रोस्ट हो जाएँगे, जो हमने बैटर बनाकर रखा हुआ था मसालों का, वो इस देसी घी में हम डाल देंगे। और यहाँ पर आप एक ख़ास बात का ध्यान रखिए दोस्तों, हमें इन मसालों को बिल्कुल भी जलाना नहीं है, इन्हें सिर्फ हमें पकाना है, थोड़ा सा रोस्ट करना है। तकरीबन एक मिनट के लिए हम देसी घी में कंटिन्यू हाथों को चलाते हुए बिल्कुल धीमी आंच पर इन मसालों को अच्छे से पकाएंगे। मसाले तकरीबन एक मिनट के बाद अच्छे से पक चुके हैं लो फ्लेम पर। अब मैं इसमें डाल दूँगी उबले हुए चने। चने डालने के बाद हम इन मसालों, मसाले में सारे चने को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब डाल देंगे तीन से चार हरी मिर्च को काट दिया था मैंने। अब हरी मिर्च को इस मसाले में, इन चनों में अच्छे से हम मिला देंगे और जैसे ही अच्छे से मिल जाएगा, अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक चम्मच कसूरी मेथी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है दोस्तों, अगर आप डालना चाहें तो डालिए, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद, अच्छे से पकाने के बाद इसमें हम डाल देंगे चनों का पानी जो हमने बचा कर रखा हुआ था, सारा पानी इसमें हम डाल देंगे। दोस्तों, इस चने के पानी डालने से ये होगा कि जो मसाले हैं वो चने के अंदर तक जाएंगे और ये चने जो है बहुत ही लाजवाब, बहुत ही टेस्टी बनेंगे प्रसाद के लिए। पानी को अच्छे से मिलाने के बाद अब इसको ढककर हम तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। यहाँ पर बिल्कुल लो फ्लेम रखेंगे हम और लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के बाद देखिए आप, ये मसाला चने जो है बिल्कुल बनकर रेडी हैं, बिल्कुल तैयार हैं। ये बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार हैं। अब हम चलते हैं हलवा बनाने की ओर। यहाँ पर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, उनको अच्छा से काट दिया है। यहाँ पर मैंने लिया एक कप देसी घी और इसके साथ मैंने लिया एक कप सूजी। आप यहाँ पर ध्यान रखिए दोस्तों, जैसे मैं एक कप सूजी ले रही हूँ तो यहाँ पर दो गुना मतलब दो कप चीनी का इस्तेमाल करूँगी और तीन गुना मतलब कि तीन कप पानी का यहाँ पर मैं इस्तेमाल करूँगी। मेज़रमेंट का आप ध्यान रखिए, आप किसी भी घर की कटोरी से मेज़रमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने गैस पर एक पैन चढ़ा दिया है और बिल्कुल लो फ्लेम पर एक कप जो हमने सूजी निकाल कर रखी थी उसे अच्छे से हम ड्राई रोस्ट करेंगे। यहाँ पर हम देसी घी अभी नहीं डालेंगे, हम लो फ्लेम पर इस सूजी को अच्छे से ड्राई रोस्ट करेंगे। हमें कंटिन्यू अपने हाथों को चलाते हुए इसे ड्राई रोस्ट करना है और आप देखेंगे कुछ देर के बाद जो है सूजी पर एक बहुत अच्छा कलर आ जाएगा और अच्छे से सूजी जो है रोस्ट हो जाएगी। देखिए कुछ देर के बाद जो सूजी ने अपना कलर चेंज कर दिया है और इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे देसी घी। इससे ज़्यादा इसको हम रोस्ट नहीं करेंगे। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ तकरीबन एक कप देसी घी, क्योंकि मैंने एक कप यहाँ पर सूजी ली थी तो एक कप यहाँ पर डाल रही हूँ मैं देसी घी।
देसी घी डालने के बाद दोस्तों अच्छे से हम इसको मिला देंगे सूजी के साथ और देसी घी जो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। और जैसे जैसे देसी घी सूजी में मिलेगा, मेल्ट होगा और पकेगा, सूजी अपने आप जो है देसी घी को एब्जॉर्ब करना शुरू कर लेगी और सूजी जो है देसी घी में अच्छे से फूल जाएगी। आप यहाँ पर एक बात का खास ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो गैस का फ्लेम होगा वो बिल्कुल लो होगा, लो टू मीडियम पे हम कुक करेंगे, हाई फ्लेम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आप देखिए धीरे धीरे सूजी ने जो है देसी घी को एब्जॉर्ब करना शुरू कर दिया है और अच्छे सूजी पकना शुरू हो गई है, देसी घी में फूलने लग गई है। कंटिन्यू हाथों को चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पे हम सूजी को अच्छे से पकाएंगे, अच्छे से रोस्ट करेंगे देसी घी में। देखिए कुछ देर के बाद सूजी ने जो है बिल्कुल कलर चेंज करना शुरू कर दिया है, अच्छे से कलर आ गया है सूजी के ऊपर और दाना जो है अच्छे से खिल खिल कर आ रहा है इस देसी घी में। अब इस स्टेज पर हम डाल देंगे ड्राई फ्रूट जो मैंने काट कर रखे हुए थे। और यहाँ पर हम ड्राई फ्रूट्स को जो है बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं करेंगे। अगर हम इन्हें ओवर कुक करेंगे तो ये कड़वे हो जाएंगे और हलवे में बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं करेंगे। तो सिर्फ एक मिनट के लिए हम इस देसी घी में और इस सूजी में इन ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं। अच्छे से हम इनको मिलाते रहेंगे और धीमी आंच पर पकाते रहेंगे, क्योंकि जब धीमी आंच पर हलवा पककर तैयार होता है तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब बनता है। तकरीबन एक मिनट के बाद मैं यहाँ पर डाल रही हूँ दो कप चीनी, क्योंकि मैंने यहाँ पर एक कप सूजी का इस्तेमाल किया है, दो कप चीनी डाल रही हूँ। यहाँ मैं पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल चीनी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ तकरीबन तीन कप पानी। एक कप सूजी के के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तीन कप पानी। और यहाँ पर जो गैस का फ्लेम है उसको बिल्कुल हम हाई कर देंगे, पूरा फुल कर देंगे और तेज़ी से हाथों को चलाते हुए इस हलवे को अच्छे से पकाएंगे। यहाँ पर पानी आप सारा एक साथ मत डाल दीजिएगा दोस्तों, धीरे धीरे करके दो से तीन बैचेस में हम पानी को डालेंगे। यहाँ पर तीन कप जो है पूरे पानी के मैंने डाल दिए हैं। गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई है और तेज़ी से हाथों को चलाते हुए हम इस हलवे को अच्छे से पकाएंगे। और कुछ देर के बाद आप देखिएगा कि जो ये हलवा है सारे पानी को सोख लेगा और अच्छे से पककर तैयार हो जाएगा। देखिए दोस्तों कैसे अच्छे से हलवा जो है बिल्कुल पककर तैयार हो रहा है और कुछ ही देर में हलवा जो है बिल्कुल बनकर पककर तैयार हो चुका है। अब करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो ये देखिए दोस्तों हमारी अष्टमी के प्रसाद की हलवा और चने की रेसिपी बिल्कुल बनकर तैयार है। दोस्तों अगर आप वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपके जो है चने और हलवे की रेसिपी जो है कैसी बनकर तैयार हुई है। Thank you so much for watching the video. Bye bye.